हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास है आपका 600 common errors का नेक्स्ट पार्ट, और ये है आपका पार्ट नंबर फिफ्थ। अब ज़रा देखिए, हम लोग बहुत ही डिटेल में सीखने वाले हैं, मतलब जो भी कॉन्सेप्ट आएगा ना बीच बीच में, हम लोग बिल्कुल ही आधा अधूरा नहीं छोड़ेंगे। बस आपको क्या करने हैं कि चीज़ों को क्लोजली ऑब्जर्व करना है, दिमाग में रखने की कोशिश करनी है, बार बार प्रैक्टिस करने हैं। नए नए क्वेश्चंस को आप फेस करोगे ना तो एग्ज़ाम में आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी। और पहले तो मैं बता दूं कि जो लोग नए हैं उसके लिए कि टेलीग्राम पर अगर आप सर्च करते हो Trigitam, Trigitam सर्च करोगे दो ग्रुप मिलेगा आपको, ये दोनों दोनों ज्वाइन हो सकते हो। यहाँ पर डेली बेसिस पर क्विजेस होते हैं और इस क्विजेस में आप पाओगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को। एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ कि ये प्रैक्टिस बैच के लिए नंबर दिया गया है यहाँ पे। इसमें होता क्या है कि पहले मैं आपको टास्क देता हूँ, फिर उसी टास्क के अंदर से ही टेस्ट होते हैं। और इसका मेन पर्पस है कि जो कुछ भी मैं पढ़ाऊँ यूट्यूब पे सबको याद करा दूँ। और इसका कॉस्ट ज़्यादा है नहीं, फोर नाइन्टी फाइव होता है। इसके तहत आप क्या कर सकते हो कि एक साल के अंदर बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो वोकैब के और ग्रामर के। तो आप तभी WhatsApp करोगे अगर आपको इसे ज्वाइन करना है, और बिल्कुल कॉल नहीं करना है। कॉल करने का मौका मैं सबको देता हूँ डाउट वगैरह क्लियर करने के लिए बाद में। अब ज़रा बात करते हैं कि common errors के जो पार्ट नंबर फाइव है, लोग कह रहे थे कि सर आप ना केवल डिफ़िकल्ट लेवल के क्वेश्चंस को ही कराते हो और जो मेंस लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं बस उसको कराते हो, कभी छोटे छोटे एग्जाम्स के लिए भी करा दिया करो। तो मैंने उठाया है S S C M T S, M T S के लिए उठाया हुआ है। भले क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछा गया हो, काम तो आपको सारे एग्जाम्स में आएंगे, पढ़ने तो आपको होंगे ही। देख लो ये 2013 के एग्जाम में पूछा गया है एम टी एस में। तो हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं, पूरा डिटेल में जानेंगे। देखो ये क्वेश्चन कह रहा है कि Gulliver's Travels are indeed an interesting book, no error. क्या एरर है इसमें ये आपको बताना है। तो देखो ये बहुत सिंपल सी बात है कि यहाँ पर बताया है कि एक बुक का नाम दिया है, एक इंटरेस्टिंग बुक का नाम दिया है, एक बुक एन इंटरेस्टिंग लिखा हुआ है। तो इससे आपको कैच करना है कि ये एक सिर्फ बुक का नाम है, है ना। तो एक बुक का अगर नाम है तो यहाँ पर आर क्यों लगाओगे, तो यहाँ पर आर नहीं होगा, एक सिंगल बुक की बात कह रहा है तो ये ईज होगा, ठीक है। किसी बुक के नाम के लिए सिंगुलर का यूज होता है, सिंगुलर वर्ब बोलो या फिर सिंगुलर नाउन बोलो, तो यहाँ पर ईज का प्रयोग होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या है। यहाँ पर है ईदर परमीत और Jyoti have done the crime, मतलब या तो परमीत या तो ज्योति क्या किया हुआ है, क्राइम को कमिट किया हुआ है। अब जरा देख लो क्या यहाँ पे, क्या यहाँ पे एरर है। सबसे पहली बात यहाँ पे देखना है आपको कि ईदर और और वाला क्वेश्चन है, ईदर और का क्वेश्चन है, तो इसमें ईदर परमीत और ज्योति, यहाँ तक तो कोई गलत नहीं है, देख भी रहे हो आप, फर्स्ट एंड सेकंड तक कोई गलती नहीं है, क्योंकि ईदर और और का जो प्रयोग होता है वो दो चीज़ों को कनेक्ट करने के लिए होता है, और यहाँ पर दो नाउन कनेक्टेड हैं, परमीत और ज्योति, कोई एरर नहीं है। हैव डन द क्राइम, इसमें एरर है, क्या एरर है देख लो। यहाँ पर हैव का प्रयोग दिया हुआ है, जो कि हैव का प्रयोग यहाँ पर नहीं होना चाहिए। किसका प्रयोग होना चाहिए? हैज़ का प्रयोग। और ये कॉन्सेप्ट को अक्सर लोग भूल जाते हैं। कैसे भूलते हैं, कैसे नहीं भूलोगे आज के बाद, ये मैं बताता हूँ, ज़रा ध्यान देना। देखो कैसे कैसे वर्ड होते हैं, अ, मतलब कनेक्ट करने वाले कैसे कैसे वर्ड होते हैं। यहाँ पर ईदर और और है, इसी तरीके से आपका नीदर होता है, ध्यान से देखना, नीदर, नीदर और नॉर का कॉन्सेप्ट होता है, जैसे ईदर और का है। इसी तरीके से आपका होता है not only but also, not only but also, ठीक। इसी तरीके से आपका क्या होता है, अब मान लिया जाए दो कोई नाउन है, यहाँ दो कोई नाउन है और दोनों और से जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो और से भी जुड़ा हो, तो इसमें होता क्या है, इसमें कॉन्सेप्ट ये है कि जो भी वर्ब आगे आता है, मतलब इस सेंटेंस में क्या है, आपको क्या मिला है, हेल्पिंग वर्ब देख लो, हैव मिला है, है ना, हैव डन का प्रयोग हुआ है। तो ये जो वर्ब होता है ना, वो अपने नज़दीक वाले नाउन के हिसाब से होता है या फिर सब्जेक्ट के हिसाब से होता है। तो ये वर्ब के नज़दीक कौन सा है, इसको ध्यान में रखना, आप लोग देख लो, इतने सारी चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ तो थोड़ा ध्यान रखना। यहाँ पर हैव है, मतलब हैव का जो प्रयोग हुआ है ये किसके हिसाब से होना चाहिए, अपने नज़दीक वाले सब्जेक्ट के हिसाब से। तो बताओ नज़दीक वाला सब्जेक्ट क्या है, ज्योति या फिर परमीत एंड ज्योति दोनों है, सिर्फ और सिर्फ ज्योति है, है ना, तो एक के हिसाब से यहाँ पर होना चाहिए। तो ज्योति के हिसाब से ज्योति सिंगुलर नाउन है, तो इसके लिए क्या होना चाहिए, हैज़ होना चाहिए, ना कि हैव होना चाहिए। इसी तरीके से इसमें भी यूज होता है। जैसे मैं अगर बताऊं कि कुछ भी ले लो, एक और एग्जांपल कि इधर, इधर, इधर राम और इधर राम और हिज फ्रेंड्स, हिज फ्रेंड्स क्या होना चाहिए, आर गोइंग। अब फिर एक काम कर सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे चेंजिंग कर दो, यहाँ पर लिखो कि इधर माय फ्रेंड्स और आई, ऐसे कर दो। फिर से एक बार लिख लेता हूँ, देखो क्यों ऐसा मैंने चेंज किया, समझ जाओगे आप। इधर माय फ्रेंड्स, माय फ्रेंड्स और आई वर गोइंग, वर गोइंग, बस इतना ही, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है देखो, ईदर और से जुड़ा हुआ है क्या, दो सब्जेक्ट, मतलब माय फ्रेंड्स और आई जुड़ा हुआ है। यहाँ पे क्या लगा हुआ है, वर लगा हुआ है, तो ये प्लूरल को शो कर रहा है। तो आपको लग रहा होगा सिर्फ माय फ्रेंड्स के लिए लगा है, और फिर सिर्फ आई के लिए लगा है, और फिर ये दोनों को मिला करके लगा हुआ है ये वर, तो ये गलत है, यहाँ पर वर नहीं होना चाहिए। ये वर्ब किसके हिसाब से होना चाहिए, अपने नज़दीक वाले के हिसाब से। तो नज़दीक वाले कौन है यहाँ पे, आई है, तो आई के हिसाब से क्या होना चाहिए था, वॉज होना चाहिए था, है ना, क्योंकि आप पास्ट टेंस में है तो वॉज होना चाहिए, प्रेजेंट में रहता तो इज हो जाता। तो ये आप समझ गए। अब देखो इसको याद करने का एक मैं तरीका बताता हूँ। क्या क्या बताया मैंने, ईदर और, neither nor, not only but also, और फिर और वाला और भी जोड़ता है दो चीज़ों को। तो इसमें कैसे याद रखोगे कि अपने नज़दीक वाले के हिसाब से लगता है यहाँ पे वर्ब। तो ज़रा देखो वर्ब का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का काम का होना, एक्शन होना, है ना, कोई का-, कार्य का होना। तो कैसे याद रखोगे, मान लो, मान लो कि ये दो व्यक्ति हैं, इसमें से एक आपके अंकल हैं और एक आपके पापा जी हैं, ठीक। छोड़ो, यहाँ पर हम लोग दूसरा एग्जांपल लेते हैं क्योंकि यहाँ पर फीमेल भी आ गई हैं क्वेश्चन में, तो समझाने के लिए आसान होगा। तो मान लो कि ये हैं मौसी जी और ये हैं हमारी मम्मी जी, ठीक। तो दोनों व्यक्ति हैं आपके समक्ष और आपको कोई काम दिया जाता है या फिर किसी चीज़ को चुनने कहा जाता है। मान लिया जाए आपकी शादी हो रही है, एक लड़की का चुनाव करना है आपको, है ना, तो वो एक्शन क्या करना है आपको, चूज़ करना है, चूज़ करना है तो किसके हिसाब से करोगे, अपनी मौसी के हिसाब से, मौसी के हिसाब से और फिर मम्मी के हिसाब से, किसके हिसाब से आप चूज़ करोगे। कहने का मतलब थोड़ा अब ध्यान से समझना, ये मौसी और मम्मी क्यों कह रहा हूँ, मतलब ये दूर वाले के हिसाब से करोगे अब फिर मम्मी के हिसाब से करोगे जो नज़दीक हैं। तो जाहिर सी बात है कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो आपको अपने क्लोज बडी के हिसाब से करना चाहिए, है ना, और करते भी हो अक्सर। जो आपके दिल के सबसे करीब होता है ना, उसकी बातों को आप क्या करते हो, मानते हो ज़्यादा, है ना। तो मौसी जी की बात मानोगे या फिर मम्मी जी की बात मानोगे, तो जाहिर सी बात है मौसी से ज़्यादा नज़दीक होती हैं मम्मी जी। इन जनरल की बात कह रहा हूँ, पर्टिकुलर केस की बात नहीं कह रहा। तो मम्मी के हिसाब से करना है। तो इस स्टोरी से आप याद रखोगे कि जो सबसे क्लोज होता है ना, उसके हिसाब से हमें यहाँ पर एक्शन करने होते हैं, काम करने होते हैं, ठीक। तो ज्योति के हिसाब से यहाँ पर काम करना था, हैज़ का प्रयोग। दोनों के हिसाब से नहीं करना है, किसी एक को आपको चूज करना है। तो किसको चूज करोगे, जो सबसे ज़्यादा क्लोज हो, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको चूज करने हैं कि यहाँ पर वर्ब होगा अपने नज़दीक वाले के हिसाब से। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट नंबर, फिफ्टी थर्ड नंबर। देखो क्या है, the streets are so wet it should have rained last night. क्या कहने का मतलब है कि स्ट्रीट जो आपके गली हैं वो क्या है, बहुत ज़्यादा भीगा हुआ है।
तो ये ज़रूर ही लास्ट नाइट क्या हुआ होगा, बारिश हुई होगी, है ना, ये इसका कहने का मतलब है। तो यहाँ पर क्या एरर है देख लो, द स्ट्रीट्स प्लूरल है, कोई दिक्कत नहीं है। आर सो वेट मतलब बहुत ही वेट है, भीगा हुआ है, यहाँ भी कोई एरर नहीं लग रहा, आर का प्रयोग हुआ है मतलब क्या, स्ट्रीट्स के लिए। अब ज़रा देख लो, द इसलिए लगा है क्योंकि इस स्ट्रीट के बारे में क्या हुआ है, ज़्यादा कुछ डिस्कस किया हुआ है, इससे पता चलता है कि कोई पर्टिकुलर स्ट्रीट्स की ही बात कर रहा है, तो खास चीज़ों के पहले द का प्रयोग करते हैं, ये भी करेक्ट है आपका, कोई एरर नहीं है। यहाँ पर it should have rained last night, देखो यहीं पर एरर है, क्या एरर है, शुड का प्रयोग यहाँ पर नहीं होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था फिर, यहाँ पर आपका माइट का प्रयोग होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था, माइट का प्रयोग होना चाहिए था। अब शुड इसका मतलब भी कई सेंस में चाहिए के सेंस में होता है, शुड का प्रयोग भी चाहिए के सेंस में होता है, लेकिन ये क्वेश्चन, ये सेंटेंस कहना क्या चाह रहा है, ये क्वेश्चन आपसे कहना चाह रहा है कि ज़रूर ही लास्ट नाइट को क्या हुआ होगा, बारिश हुई होगी, है ना, तो बारिश हुई होगी उसके बारे में ये बता रहा है। तो एक संभावना की बात को आपको समझाना चाह रहा है कि ये संभावना है कि लास्ट नाइट बारिश हुई होगी, इसलिए स्ट्रीट्स क्या हैं, आर सो वेट। ठीक, अब ज़रा देखो, अब यहाँ पर शुड और माइट के बीच हम लोग फ़र्क समझेंगे। शुड जो आपको बताता है वो आपको सुझाव की बात को समझा रहा होता है, सुझाव की बात को कह रहा होता है। सुझाव आनी क्या, you should you should do this, you should do that, ऐसे करके जो सेंटेंस बनते हैं, मतलब तुम्हें ये करने चाहिए वो करने चाहिए, आपको सुझाव दे रहा होता है, है ना। लेकिन माइट का जो प्रयोग होता है वो किस सेंस में होता है, तो सुझाव नहीं होता, ये होता है संभावना के केस में, संभावना, है ना। जैसे क्या कह सकते हो कि आ, रामू, ऐसे लो एक एग्जांपल कुछ भी, Ramu might have might have beaten my son, beaten my son, है ना, एस ओ एन होगा सन, मतलब क्या, रामू ने अवश्य ही मेरे बेटे को पीटा होगा, ये कहने का मतलब है। तो संभावना शो कर रहा है यहाँ पर, क्या, किस चीज़ का, कि रामू ने पीटा होगा मेरे बेटे को। तो माइट शो करता है संभावना को और शुड शो करता है सुझाव को। तो सेंटेंस के हिसाब से एक संभावना दर्शा रहा है कि आखिरी रात को क्या हुई होगी, बारिश हुई होगी। तो उसी के हिसाब से हमें शुड के बदले माइट का प्रयोग करना चाहिए था। ठीक, तो यहाँ पर शुड नहीं होगा, क्या होना चाहिए, माइट होना चाहिए। अब ज़रा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये कह रहा है our vacation is between twelve May to twelve June. Our vacation is, है ना, हमारी छुट्टी जो है इसके बारे में कह रहा है कि कितने कितने के बीच है, तो बारह मई से लेकर के बारह जून तक है। ठीक, एक महीने का अंतराल है। क्या इसमें एरर है ज़रा देखो, यहाँ पर एरर है आपका टू का प्रयोग गलत दिया हुआ है। किसका यूज होना चाहिए था यहाँ पे, तो यहाँ पे होना चाहिए था एंड का प्रयोग, टू का प्रयोग नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि बिटवीन के बाद जो कंजक्शन आता है, बिटवीन के बाद जो कंजंक्शन आता है वो एंड आता है, ना कि टू। ठीक है, तो टू कभी मत देना। इसके बेस पर इतने बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं ना, खास करके एमटीएस लेवल के छोटे-छोटे जो एग्जाम्स होते हैं बहुत बारी पूछा जाता है कि भाई बिटवीन के बाद आपका एंड का प्रयोग होता है, ना कि टू का। जैसे लोग कई बार बोल देते हैं कि मूवी चलने वाली है इतने बजे से इतने बजे तक, तो उसमें भी लगा देते हैं between, between four o'clock, between four o'clock to seven o'clock, ऐसे कुछ लिख देते हैं, है ना। तो ये गलत हो जाता है आपका, बिटवीन फोर टू इतना नहीं होता। जहाँ भी बिटवीन आपको दिख गया इसके बाद कंजंक्शन सिर्फ और सिर्फ एंड आना चाहिए, तो between four and seven o'clock होता है। ठीक, तो इस चीज़ को मत भूलना, खास करके स्पोकन में बहुत बार अक्सर ये लोग गलती करते हैं। तो यहाँ पर बिटवीन के बाद आपका टू नहीं एंड का प्रयोग होना चाहिए था। ठीक है, तो क्या एरर है ये भी समझ गए आप। अब ज़रा देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, fifty fifth number question, he is very angry on me. आगे पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, यहीं पर आपको एक एक करके अगर चेक करते जाओ तो पता चलेगा कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एरर है। क्या एरर है? तो जो भी अपने चैनल से पढ़ा होगा फिक्स्ड प्रीपोजिशन को, मुझे लगता है कि इस कॉन्सेप्ट को भूलेगा ही नहीं भूलेगा। क्यों? क्योंकि पर्सन के सेंस में कहाँ पर क्या यूज होता है और समथिंग, समथिंग मतलब कोई एक्शन, किसी के कोई आ, कोई कारनामे के ऊपर, तो ये सारी चीज़ आ जाते हैं समथिंग के ऊपर। लेकिन पर्सन, पर्सन के सेंस में अक्सर जो लगता है वो क्या लगता है, तो आपका विथ लगता है। और समथिंग, समथिंग मतलब किसी का कोई काम न हो, जैसे किसी का बिहेवियर है, है ना, तो वो भी समथिंग के अंदर आएगा। और समथिंग के साथ अक्सर क्या आता है, एट आता है, है ना। ये कोई नहीं बोलेगा जो भी ये फिक्स्ड प्रीपोजिशन को पढ़ा होगा, क्योंकि चाहे वो एंग्री हो चाहे कोई और भी शब्द हो, उसके साथ अगर पर्सन आया है तो विथ का प्रयोग होता है, और अगर कोई समथिंग का प्रयोग हुआ है तो वहाँ पर एट का प्रयोग होता है। कोई नहीं भूलेगा क्योंकि बहुत बार रिपीट हुए हैं बहुत सारे वर्ड्स के साथ फिक्स प्रीपोजिशन वाले चैप्टर में। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि यहाँ व्यक्ति की बात बोल रहा है ना, देखो कह रहा है ही इज़ एंग्री मी, क्या होगा, ऑन मी नहीं, जहाँ भी पर्सन दिख गया, पर्सन के ऊपर अगर आप एंग्री हो तो वहाँ पर ऑन नहीं लगता, विथ लगता है। तो यहाँ पर ऑन नहीं विथ आना चाहिए था। ठीक है, फिर आपका एट कब आता, ऑन तो नहीं आता, एट कब आता है, ये भी बता देता हूँ। जैसे क्वेश्चन में रहता है कि he is angry at my behaviour, तो वहाँ पर माई बिहेवियर रहता ना, तो यहाँ पर पर्सन तो है नहीं, क्या है, मेरे बिहेवियर की बात कह रहा है, मतलब मेरे कारनामे के ऊपर, मतलब ये समथिंग है, इसी को समथिंग लिखा रहता है बुक में, जो आप लोग समझ नहीं पाते हो अक्सर। तो समथिंग के साथ आपका क्या आता है, एट आता है, तो एट का प्रयोग वहाँ पर होता है। फिर मीनिंग भी इसका समझ लो, he is angry with me because I failed to return his book, क्योंकि मैंने उसके बुक को रिटर्न करना फेल uh, कर गया है ना। तो यहाँ पर ऑन नहीं होना चाहिए, व्यक्ति के साथ आपका विथ का प्रयोग होता है। अब जरा आगे बात कर लेते हैं, फिफ्टी सिक्स नंबर क्या है, देखो ये कह रहा था social activist was murder in cold blood. अब आप लोग मुझे बताओगे कोल्ड ब्लड का मीनिंग होता है क्या कमेंट में, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से मैं बताया हूँ इसको। अब जरा देखो यहाँ पर बोला है कि सोशल एक्टिविस्ट है, जो भी समाज सुधारक है, वो क्या किया गया, बिल्कुल ही बेरहमी से उसका मर्डर कर दिया गया, ऐसा कह रहा है। तो सेंटेंस के मीनिंग से ही पता चल रहा है कि ये सेंटेंस होना चाहिए था किसमें, ये सेंटेंस होना चाहिए था हाँ पैसिव वॉइस में। पैसिव वॉइस में होता है तो क्या होता है, बी का कोई फॉर्म होता है, बी का मतलब क्या, इज होता है, वॉज होता है, आर होता है, ये सब होते हैं। तो इसके बाद आपका क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। यहाँ पर देखो वॉज का प्रयोग हुआ है, यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं जी, यहाँ पर क्या है, फर्स्ट फॉर्म ही है, इसलिए यहाँ पर गलत है। पैसिव वॉइस में होना चाहिए था सेंटेंस, और यहाँ पर मर्डर के जगह पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर होना चाहिए था मर्डर्ड। अब कहोगे कि कैसे पहचानेंगे कि एक्टिव में ये सेंटेंस कैसा होता, तो यहाँ पर ऐसे होता, मान लिया जाए सेंटेंस में देखना मतलब मीनिंग में काफ़ी चेंजिंग आ जाता है। The social activist was murdering, murdering someone, कोई भी रहता, कोई भी व्यक्ति मान लो, समवन इन कोल्ड ब्लड, तो ये मीनिंग ही चेंज कर देता बिल्कुल कि सोशल एक्टिविस्ट है जो मर्डर कर रहा था किसी व्यक्ति का बिल्कुल ही बेरहमी से, समझ रहे हो। तो यहाँ पर वॉज के बाद आपका सीधा वर्ब का फोर्थ फॉर्म आ जाता, तो पता चल जाता क्या कि वो एक्टिव वॉइस में है। तो यहाँ पर आप लोग समझिए कि क्या एरर है। अब ज़रा देख लो, यहाँ पर है फिफ्टी सेवेंथ नंबर रूल क्या कह रहा है, the train will not start until the guard will blow the whistle. ये सेंटेंस को आप लोग ना बिल्कुल ही समझ पाओगे अच्छे से अगर आप लोगों ने देखा होगा किसको, कंडीशनल सेंटेंस को मैं बता रहा था किसमें, ट्रांसलेशन वाले सीरीज़ में, जो टेंस का मैं ट्रांसलेशन पढ़ाया हूँ इसके पहले, उसमें कंडीशनल सेंटेंस को भी बताया था। एक कोई ऐसा सेंटेंस आया था उसमें, उसमें होता क्या है, कंडीशनल सेंटेंस में क्या होता है, ये ज़रा समझने की कोशिश करना, मैं बताने, अ, बता रहा हूँ। देखो क्या है, कुछ ऐसे सेंटेंस सेंटेंस होते हैं जो आ, मतलब सेंटेंस के कुछ ऐसे पार्ट होते हैं जिसको क्लॉज बोला जाता है। तो वो वाले पार्ट जो होते हैं ना वो इस तरीके के वर्ड से यूज होते हैं, स्टार्ट होते हैं। मतलब इफ़ से स्टार्ट होगा या फिर आपका वेन से स्टार्ट होगा या फिर आपका बिफोर से स्टार्ट होगा, है ना, बिफोर से स्टार्ट होगा, अनलेस और फिर अनटिल, ये सारे वर्ड से जब यूज होते हैं। और भी बहुत सारा होता है इन केस और फिर इन केस और फिर एज सून एज, इस तरीके का होता है, एज सून एज, ये सारे वर्ड से क्या होते हैं, वो वाले पार्ट स्टार्ट होते हैं। तो ये थोड़ा सा बता देता है कि ये कंडीशन को बता रहा होता है, ये सारे वर्ड जो होते हैं वो कंडीशन को बता रहे होते हैं और कंडीशन को बता रहे होते हैं। लेकिन ध्यान देना ये फ्यूचर टेंस को भी शो करेगा आपको, कई बार ये सेंस देगा फ्यूचर टेंस को, लेकिन उसका स्ट्रक्चर जो रहेगा ना वो रहेगा सिंपल प्रेजेंट टेंस में। किसमें होना चाहिए? वो वाला पार्ट प्रेजेंट सिंपल टेंस में होना चाहिए, प्रेजेंट इनडेफिनेट जिसको कहते हैं, या फिर यहीं तक रखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट या फिर प्रेजेंट सिंपल टेंस। जैसे यहाँ पर क्या है देखो, यहाँ बोल रहा है कि ट्रेन स्टार्ट नहीं होगी जब तक कि गार्ड क्या ना कर दे, विसिल को नहीं बजाएगा, है ना। तो हिंदी में मीनिंग तो गा गा करके आता है, मतलब फ्यूचर को बता रहा होता है, लेकिन अनटिल से स्टार्ट हुआ है कौन वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और फिर नेक्स्ट वाला पार्ट। तो जी हाँ, नेक्स्ट वाला पार्ट स्टार्ट हुआ है अनटिल से, तो ये कंडीशन को शो कर रहा है। कंडीशन को जैसे ही शो कर रहा है तो कंडीशन वाला सेंटेंस जो होगा वो किस में होना चाहिए, प्रेजेंट सिंपल में। तो यहाँ पर विल ब्लो नहीं आएगा, यहाँ पर होना चाहिए ब्लोज, है ना, क्या होना चाहिए, ब्लोज, मतलब क्या, ये प्रेजेंट सिंपल में होना चाहिए। और जो नेक्स्ट पार्ट होता है सेम सेंटेंस का वो होता है फ्यूचर में। किस में होता है उसका स्ट्रक्चर, फ्यूचर में होता है। देख लो फ्यूचर टेंस में विल वाला है। चलो देखो, आ, ये तो आप समझ गए ना। तो यहाँ पर क्या है, कंडीशन वाले जो पार्ट होते हैं वो होना चाहिए सिंपल प्रेजेंट टेंस में और रेस्ट वाला पार्ट फ्यूचर टेंस में होना चाहिए। अब जरा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देख लो यहाँ पर कह रहा है I read a great deal of books. यहाँ पर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से समझना है, आपको कभी भूलने नहीं चाहिए इस कॉन्सेप्ट को, इसलिए भी क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो कैसे यहाँ पर बोला है कि मैं पढ़ता हूँ बहुत सारे बुक्स को, ये इसका सेंस होता, होता है। लेकिन यहाँ पे आपको क्या ध्यान देना है ये समझने की कोशिश करना। कई सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो कंफ्यूजिंग होता है और आप अक्सर कंफ्यूज कर जाते हैं। आज के बाद नहीं करोगे अगर ध्यान में रखोगे या फिर अपना नोट्स मेंटेन करके रखोगे तो कैसे नहीं भूलोगे, ज़रा देखो।
अ ग्रेट डील ऑफ है ना, ये भी बहुत का सेंस देता है कि बहुत सारी किताबों को मैं पढ़ता हूँ, ये कह रहा है। तो अ ग्रेट डील ऑफ जो है ये आपका अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज होता है। किसके लिए? अनकाउंटेबल नाउन के लिए। लेकिन बुक्स तो अनकाउंटेबल नहीं है, नहीं तो क्या है? काउंटेबल नाउन है। काउंटेबल नाउन है, प्लूरल है, काउंटेबल में भी। तो इसके लिए आपको क्या यूज़ करना चाहिए था पता है? हाँ, तो आपको यूज़ करना चाहिए था अ नंबर ऑफ, शॉर्ट में नहीं लिखते हैं, पूरा ही लिख देते हैं, a number of books, a number of books होना चाहिए था। आ फिर यहाँ पर होना चाहिए था, आ, कह सकते हो इसको a large number of, a large number of. दूसरा चीज़ भी यूज कर सकते हो क्या, जैसे a lot of, a lot of, या फिर लॉट्स ऑफ, लॉट्स ऑफ, ये सारी चीज़ों को आप यूज कर सकते हैं। किसके लिए? काउंटेबल नाउन के लिए। कौन कौन से? ये चारों को यूज कर सकते हो काउंटेबल नाउन के लिए। लेकिन अ ग्रेट डील ऑफ जो है ये सिर्फ और सिर्फ अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज होता है, अनकाउंटेबल। जैसे आप कैसे सेंस पकड़ोगे, ये देता है मेनी का सेंस, लेकिन अ ग्रेट डील ऑफ जो है ये, ये देता है आपका मच का सेंस। अब बात समझ में आई? जैसे अगर कहना होता कि I eat a great deal of rice, तो राइस को आप गिन नहीं सकते, है ना, वो अनकाउंटेबल मटेरियल के सेंस में आ जाता है, तो उसके लिए ये मच का सेंस देता, तो वहाँ पर यूज करते हैं हम लोग अ ग्रेट डील ऑफ। समझ रहे होगे? अब थोड़ा सा और कुछ समझने की कोशिश करना, मैं थोड़ा कलर चेंज कर रहा हूँ इसी में से ताकि आप कंफ्यूज ना करो। देखो क्या है यहाँ पर, क्या कहने का मतलब है, थोड़ा माइनर सी बात है, देखना ध्यान देना। क्या बताया कि अ ग्रेट डील ऑफ जो है ये सिर्फ और सिर्फ यूज होता है अनकाउंटेबल नाउन के लिए। परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखना, ध्यान देना, यहाँ पर है क्या, अ नंबर ऑफ और अ लार्ज नंबर ऑफ, ये जो यूज होता है ना, ये सिर्फ और सिर्फ यूज होता है काउंटेबल नाउन के लिए। यहाँ पर लिख देता हूँ किसके लिए, काउंटेबल नाउन के लिए। लेकिन मैंने बोला कि अ ग्रेट डील ऑफ के लिए इसको भी यूज कर लो और फिर ये दोनों में से किसी को यूज कर लो। और फिर से एक बार दोहरा दूं कि अ लॉट ऑफ और लॉट्स ऑफ ऐसे दो वर्ड्स हैं, ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, जो काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन दोनों के लिए प्रयुक्त होता है। ध्यान से सुन रहे हो ना, क्यों, जरा देखने की कोशिश करो। अ लार्ज, यहाँ पर नंबर है, a number of, a large number of, मतलब ये किस चीज़ को शो कर रहा है, नंबर को शो कर रहा है। और नंबर मतलब हम लोग गिनती कहाँ करते हैं, जिस चीज़ की काउंट, अ, काउंटिंग पॉसिबल है, है ना, काउंटिंग उसका क्या है, काउंटिंग पॉसिबल है, है ना।
तो काउंटिंग पॉसिबल है मतलब काउंटेबल नाउन के लिए, तो सिर्फ ये दोनों काउंटेबल नाउन के लिए यूज होता है। A lot of, a lots of हम लोग काउंट करेंगे वहाँ भी, और जिसको काउंट नहीं कर पाएंगे वहाँ भी यूज होता है। लेकिन अ ग्रेट डील ऑफ जो है ये सिर्फ और सिर्फ अनकाउंटेबल के लिए यूज होता है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखना। अगर नोट्स बना पाते हो, लिख पाते हो तो सही है, वरना वीडियो को रिपीट करके देखो, ठीक। अब चलो, अब हम लोग क्या करते हैं, ये तो समझ गए कि अ ग्रेट डील ऑफ नहीं होगा यहाँ पर, क्यों? क्योंकि ये काउंटेबल है और अ ग्रेट डील ऑफ जो है वो अनकाउंटेबल नाउन के लिए प्रयुक्त होता है। तो यहाँ क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, यहाँ यूज़ कर सकते हैं अ नंबर ऑफ, और फिर अ लार्ज नंबर ऑफ, और फिर हम लोग यूज़ कर सकते हैं लॉट ऑफ, और फिर अ लॉट्स ऑफ, ठीक, इसके बदले। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि the Indians are genetically incapable of being good और आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन। ये कह रहा है कि जो इंडियंस होते हैं वो जेनेटिक रूप से क्या होते हैं, असक्षम होते हैं, मतलब सक्षम नहीं होते हैं। क्या होने में, अच्छे और बिल्कुल ही शानदार वाले स्पोर्ट्समैन बनने में सक्षम नहीं होते, असक्षम होते हैं एक तरह से, ठीक। तो यहाँ पर क्या एरर है हम लोग एक एक करके देखते जाते हैं। जहाँ एरर मिल जाएगा आगे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है बिल्कुल। तो यहाँ कह रहा है द इंडियंस आर जेनेटिकली, क्या मतलब हुआ इसका, आ, क्या यहाँ पर एरर है? देखो यहाँ पर इंडियन के पहले द नहीं लगना चाहिए, कई लोग ऐसा सोच लेते हैं लेकिन वो गलत सोचते हैं, ठीक। तो इंडियंस के पहले यहाँ पर द लगेगा ही लगेगा, बात को ज़रा समझने की कोशिश करना। तो जितने भी नेशनलिटी वाले, नेशनलिटी, अगर आप लोग आर्टिकल्स पढ़े होगे मेरे चैप्टर जो मैंने पढ़ा रखा है तो समझ जाओगे। नेशनलिटी को डिनोट करने वाले जितने भी वर्ड्स होते हैं उसके पहले द का प्रयोग होता ही होता है, ध्यान देना। मतलब भाषा के पहले प्रयोग नहीं होता, और कब होता है भाषा के पहले कब नहीं होता, ये आर्टिकल्स में मैं बता चुका हूँ। जैसे मैं कहूँ कि चाइनीज़, तो चाइनीज़ लैंग्वेज को भी शो कर रहा है, चाइनीज़ आपका लैंग्वेज को भी शो कर रहा है और नेशनलिटी को भी शो कर रहा है। लेकिन अगर ये लैंग्वेज के लिए यूज हो तो वहाँ पर द का प्रयोग इसके पहले नहीं लगाते। लेकिन अगर ये वहाँ के नेशनलिटी के बारे में बात करें कि चाइनीज़ लोग ऐसे हैं वैसे हैं, कुछ भी अगर कहे तो वहाँ पर द आपको लगाना ही पड़ेगा। बात समझ में आ रही है ना? अब मैंने कहा कि लैंग्वेज के पहले द का प्रयोग नहीं होता इसके पहले, लेकिन अगर किसी लैंग्वेज के बाद लैंग्वेज वर्ड मेंशन हो, लैंग्वेज वर्ड मेंशन हो तो फिर उसके पहले द का प्रयोग होता है। और इतने डिटेल में जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा आर्टिकल्स वाला चैप्टर जो मैंने कंप्लीट करा रखा है, ठीक। तो यहाँ पर कोई एरर नहीं है, किसमें, पार्ट ए में कोई एरर नहीं है। इंडियंस के पहले आपका द का प्रयोग होगा ही होगा।
नेक्स्ट है इनकैपेबल ऑफ। अब कैपेबल और इनकैपेबल के बाद प्रीपोजिशन ऑफ आता है तो यहाँ भी कोई एरर नहीं है। बीइंग गुड और आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन, यहाँ भी कोई तरह का एरर नहीं नज़र आता। यहाँ पर देखो स्पोर्ट्समैन, मैन है मतलब प्लूरल है, तो इंडियंस की ही तो बात कह रहा है, तो यहाँ पर भी क्या है, बिल्कुल ही करेक्ट है। तो इस सेंटेंस में किसी तरीके का एरर नहीं है। अब ज़रा हम लोग बात करते हैं आज के क्लास का आखिरी क्वेश्चन, देख लो क्या है। यहाँ बोला equator divides the earth into two hemispheres. क्या इसमें कहने का मतलब है? यहाँ पर बोल रहा है कि इक्वेटर जो है आपका, उसको क्या बोलते हो, भूमध्य रेखा बोलते हो या फिर विषुवत रेखा ऐसे करके बोलते हो, कि वो डिवाइड करता है अर्थ को दो हेमिस्फीयर में। तो देखो डिवाइड्स इन टू, डिवाइड्स के साथ आपका इन टू आता है जो कि यहाँ पर करेक्ट है, ठीक, यहाँ पर करेक्ट है। अर्थ के पहले भी आपका कोई भी प्लेनेट के पहले हम लोग द का प्रयोग करते हैं जो करेक्ट है। सन के पहले, मून के पहले भी क्या करते हैं, द का प्रयोग करते हैं, ठीक। यहाँ पर क्या है, इक्वेटर। अब यहाँ पर एरर है, क्या इक्वेटर के पहले भी आपको द का प्रयोग करना चाहिए था, तो इक्वेटर के पहले किसका प्रयोग होगा, द का प्रयोग होगा। और कैसे, अब ये दो पार्ट में बांटेगा तो मान लो कि नदर्न हेमिस्फीयर या फिर सदर्न हेमिस्फीयर ऐसे होता है, तो उसके पहले भी द का प्रयोग आपको करना ही चाहिए, है ना। तो द का प्रयोग होगा आपका इक्वेटर के पहले, इस चीज़ को भी आप क्या करो, याद रख लो। तो जितने भी कुछ ऐसे यूनिक जो जियोग्राफिकल टर्म्स होते हैं ना, उसके पहले द का प्रयोग अक्सर लगा करता है। जैसे इक्वेटर है, वन ऑफ देम इक्वेटर है एक आपका, तो इक्वेटर के पहले द का प्रयोग क्या कर दिया करो, लगा दिया करो। तो आज हम लोग कितने कुछ सीखे ये आप लोग कमेंट में मुझे बताओगे। किस लेवल के क्वेश्चंस मुझे कराने चाहिए, थोड़ा कम डिटेल बताना चाहिए या फिर कुछ और डिटेल बताना चाहिए, या फिर अभी जैसे स्मूथली चल रहा है वैसे ही चलते रहना चाहिए। तो ये आप लोग सजेस्ट करोगे कहाँ पे, ये आप लोग सजेस्ट करोगे कमेंट बॉक्स में, ठीक। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। देख लो 50 क्वेश्चन तक ऑलरेडी करा चुका था, तो आज 51 नंबर से स्टार्ट किया हुआ था। और वीडियो को लाइक करना मत भूलना, पढ़ते पढ़ते खो मत जाना, और दोस्तों के बीच शेयर भी करना। और चलिए जो भी कुछ सीखा आज है ना, आगे भी सीखते रहेंगे इसी तरीके से, जल्दी कंप्लीट करा दूंगा। जहाँ तक पीडीएफ का सवाल है, <clears throat> प्रैक्टिस बैच वालों को देता हूँ सारा पीडीएफ, तो पीडीएफ मैं कब दूंगा, जब ये 600 क्वेश्चन एक ही साथ कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि मुझे बहुत ना बहुत ज़्यादा वर्क करना पड़ जाता है, एक एक करके पीडीएफ बनाओ और फिर उसको बार बार सेंड करो, मुझे अजीब सा लगता है। तो मैं सोचता हूँ कि 600 एक ही बार कंप्लीट कर दूँ, उसके बाद मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। वैसे अगर आप इसका फ़ोटो लेना चाहो तो मैं क्या करूँगा, दे दूँगा एक साथ, एक ही एक ही पीक में आपके दस के दस क्वेश्चन ही आपको इंक्लूड रहेंगे वहाँ पे, है ना। अगर आप चाहो तो ग्रुप में मुझे बता देना और फिर मैसेज करके मैं दे दिया करूँगा। लेकिन जहाँ तक कंबाइंड पीडीएफ है वो 600 कंप्लीट होने के बाद ही दूंगा, ठीक। तो चलिए हम लोग बहुत कुछ सीखे, आगे भी सीखेंगे। आज का क्लास यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.